हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वो लाल कलर का आपको बटन दिख रहा होगा, साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप हमारे नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ। तो दोस्तों आज जनवरी का महीना स्टार्ट हो चुका है, तो कुछ स्टॉक्स मैं अपने राय में रख रहा हूँ, चीज़ें मुझे लग रही है, ठीक है, रिपीट कर देना चाहता हूँ, ये चीज़ें मुझे लग रही है, तो प्लीज़ आप अपनी एनालिसिस में ऐड कर देना, ब्लाइंडली फॉलो मत करना किसी को भी, राइट। तो ये स्टॉक मुझे पर्सनली जनवरी महीने के लिए अच्छा लग रहा है। अब आप बोलोगे मार्केट काफ़ी ऊपर चल रही है, जी हाँ मार्केट काफ़ी ऊपर चल रही है, तो आप अपना रिस्क को ध्यान रखते हुए मार्केट में ट्रेड कर सकती हो, ठीक है। क्या पता मार्केट अभी चौदह चले तो यहाँ से पंद्रह भी जा सकती है, सोलह भी जा सकती है, इसलिए यहाँ पर एक ही चीज़ काम करेगी। जब मार्केट टॉप हाई में होती है तो एक ही चीज़ काम करती है, होता है रिस्क। अगर आपको रिस्क नहीं पता अपना तो मार्केट में मत काम करो यार, सिर्फ मार्केट को मज़े के लिए देखो और निकल जाओ बस, ठीक है। तो देख सकते हो चार्ट मैंने आपके सामने रखा हुआ है, ये Texmo Pipes है। ये स्टॉक चार्ट के अकॉर्डिंग मुझे अच्छा लग रहा है, लेकिन चार्ट में एक्सप्लेन करने से पहले क्या टारगेट है क्या स्टॉप लॉस है, मैं आपको लेके चलता हूँ उसके प्रॉफिट एंड लॉस की तरफ। इसके प्रॉफिट एंड लॉस देख लेते हैं कि ये स्टॉक हमें फाइनेंशियली अच्छा लगता है या नहीं लगता है। तो और मेक श्योर अगर आपको कुछ समझ आ रहा है तो डेफिनेटली वीडियो में लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और अगर हो सके तो ट्विटर में, टेलीग्राम में, इंस्टाग्राम में, व्हाट्सएप में जहाँ शेयर कर सकते हो वहाँ शेयर कीजिए। हमारे नीचे ग्रुप्स पड़े हुए, टेलीग्राम का ग्रुप है, जिसका ग्रुप जो भी ग्रुप आपको ज्वाइन करना है आपको नीचे मिल जाएगा, आपको ज्वाइन कर सकते हो, आपकी मर्जी। और स्टॉक का नाम तो आपको पता चल चुका है, Texmo Pipes products limited है। कंपनी के बारे में आपको पता है, बिजनेस बेसिकली इसका प्लास्टिक प्रोडक्ट्स बनाती है एक। मार्केट कैप इसका 69 करोड़ के आसपास। और दोस्तों बुक्स के अकॉर्डिंग स्टॉक तिहत्तर रुपये के आसपास होनी चाहिए बुक्स के अकॉर्डिंग, मतलब बुक्स से काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा है। और डिविडेंड यील्ड जीरो है, मतलब डिविडेंड नहीं देती है कंपनी। और आगे लेके चलते हैं स्टॉक के बारे में जान लेते हैं क्या क्या प्रोज है। और दोस्तों देख सकते हो कि कंपनी, जैसे मैंने बताया, stock is trading at point three two times its book value, अपने बुक्स वैल्यू से काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रहा है। और प्रमोटर की होल्डिंग इंक्रीज हुई है कुछ क्वार्टर्स में, सिक्स होल्डिंग इंक्रीज हुई है, तो काफ़ी बड़ा नंबर है सिक्स परसेंट। तो आप इसको अपने वॉच लिस्ट में रख सकती हो आने वाले अपकमिंग मंथ के लिए। अब आपको लेके चलता हूँ उसके प्रॉफिट की तरफ। दोस्तों आपको देख सकते हो स्क्रीन में आपको क्वार्टरली प्रॉफिट दिख रहे होंगे, मार्च, जून, सितंबर। नेट प्रॉफिट देखोगे दोस्तों तो नेट प्रॉफिट आप देख सकते हो मार्च में दोस्तों देख सकते हो 97 लाख के आसपास का प्रॉफिट था, जून में एक करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था, और सितंबर क्वार्टर में इसको 1.48 करोड़ का आसपास का प्रॉफिट हुआ है। तो आप देख सकते हो कि जो इसका प्रॉफिट है वो क्वार्टरली बेसिस में इंक्रीज हो रहा है, और साथ में इसके अर्निंग पर शेयर भी आप देख सकते हो इसमें इंक्रीमेंट आ रहा है।
बहुत सिंपल है भाई, लगातार तीन क्वार्टर से अच्छे प्रॉफिट शो कर रहा है, अर्निंग पर शेयर में भी ग्रोथ हो रही है, तो डेफिनेटली दिसंबर क्वार्टर है उसमें भी एक अच्छे रिजल्ट ये शो कर सकता है, इसलिए इसके प्राइस में आपको ये मूवमेंट देखने को मिल रही है। मैं अभी आपको स्टॉक का जो चार्ट है वो दिखाऊंगा प्राइस के हिसाब से कि प्राइस में ये चीज़ें डिस्काउंट होने लगी है, ठीक है। तो डिस्काउंट में मेरे हिसाब से आज आपने देखा होगा स्टॉक ऑलमोस्ट आपका दस परसेंट के आसपास ऊपर था, तो ये चीज़ प्राइस में डिस्काउंट हो रही है कि जो दिसंबर क्वार्टर के जो रिजल्ट है वो अच्छे आ सकते हैं, तो ये चीज़ पहले से डिस्काउंट हो रही है। और अगर बात करते हैं इसके ईयरली प्रॉफिट के, तो आप देख सकते हो ईयरली प्रॉफिट दोस्तों ये रहे, दोस्तों ईयरली प्रॉफिट मैंने खोले हुए, तो देख सकते हो ये एफ आई ट्वेंटी का प्रॉफिट है चार करोड़ के आसपास का, और एफ आई नाइनटीन का ये है तीन करोड़ के आसपास का। पहले इसका जो प्रॉफिट था देख सकते हो माइनस एक करोड़ और जीरो के आसपास था, तो मतलब प्रॉफिट में इंक्रीज हो रहा है, एक स्लोली इंक्रीज इंक्रीमेंट हो रही है। और देख सकते हो कि ईयरली बेसिस में इसका जो अर्निंग पर शेयर है इसमें कितनी अच्छी ग्रोथ हो रही है। पहले जीरो पॉइंट जीरो सिक्स था, अब वन पॉइंट वन थ्री हो गया और अब दो हज़ार बीस में वन पॉइंट फाइव जीरो हो गया। तो और देख सकते हो जो, जो इस ईयर का चल रहा है एफ आई ट्वेंटी वन का वन पॉइंट नाइन थ्री के आसपास का इसका अर्निंग पर शेयर हो गया, लगातार अर्निंग पर शेयर में वृद्धि हो रही है। तो जो नेक्स्ट ईयरली प्रॉफिट है डेफिनेटली उसमें ग्रोथ आपको देखने को मिल सकती है। जो प्राइस का भी चल रहा है इस प्राइस से भी रॉकेट हो सकता है। बाकी भाई अपनी एनालिसिस भी ऐड कर लेना, ब्लाइंडली फॉलो मत करना। अब लेके चलता हूँ उसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की तरफ। शेयर होल्डिंग पैटर्न मैंने खोला हुआ है इसका, देख सकते हो कि दोस्तों मार्च दो हज़ार उन्नीस के आसपास चौंतीस परसेंट के आसपास की होल्डिंग थी प्रमोटर्स की, और जो जून दो हज़ार उन्नीस में अड़तीस परसेंट हो गई। मतलब अभी भी सितंबर में आते आते अड़तीस परसेंट के आसपास प्रमोटर होल्ड कर रहे हैं, और आपके डी I S भी पॉइंट टू फोर परसेंट के आसपास की होल्डिंग है, और पब्लिक भी इसमें बहुत ज़्यादा है, इकसठ परसेंट के आसपास पब्लिक है। तो भाई जो इसमें अभी मूव आएगी आपको, ठीक है, इसमें एक, एक बोल सकते हो, एक, एक मूव आ सकती है, ट्रेडिंग मूव बोल सकते हो। तो जो इस प्राइस में करंट प्राइस में चल रहा है वहाँ से अच्छी मूव देखने को मिल सकती है। लेकिन जनरल पब्लिक ज़्यादा होने के कारण मैं ये बोलूँगा कि इस स्टॉक को आप मतलब एक स्विंग ट्रेड के लिए ले सकते हो, ठीक है, लेकिन ज़्यादा लॉन्ग टर्म के लिए अभी होल्ड मत करना। आप लॉन्ग टर्म के तब होल्ड करोगे जब अब जो सितंबर क्वार्टर चल रहा है, अगर दिसंबर क्वार्टर जो नेक्स्ट क्वार्टर का जो उसके शेयर होल्डिंग पैटर्न शो होगा या उसके अगले साल का, ठीक है, अगर उसमें ये जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है अड़तीस अड़तीस से बढ़ के पैंतालीस हो जाता है और ये पब्लिक डाउन हो जाती है, तो डेफिनेटली ये स्टॉक एक लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा स्टॉक मुझे लग रहा है फिर, ठीक है। तो आप इसको ध्यान में रखना, तभी ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा स्टॉक होगा। बाकी ये स्टॉक जनवरी महीने के लिए अच्छा लग रहा है तो देख सकते हो आप, इसको रडार में रख सकते हो। वैसे मेरे पास चार पांच स्टॉक है जनवरी के लिए, वो मैं शायद आपको कल एक दो दिन में अपडेट कर दूंगा। उनका भी ब्रेकआउट नहीं हुआ है, लेकिन इस स्टॉक का आज ब्रेकआउट हो चुका है। तो देख लेते हैं स्टॉक का, अब चार्ट में लेके चलता हूँ, एक बार चार्ट देख लेते हैं स्टॉक का चार्ट कैसा लग रहा है। तो यार दोस्तों मैंने देख सकते हो चार्ट खोला हुआ है स्टॉक का और उसका करंट प्राइस चला तेईस रुपये पंद्रह पैसे के आसपास, ठीक है। तो मैं आपको इस पर समझा देता हूँ, मेरे ख्याल से आपको समझ नहीं आ रहा होगा, जो नए हैं उनको समझा देता हूँ। देखो एक अच्छी खासी इसमें मूव आई थी ऊपर की तरफ, यहाँ, यहाँ पर एक रजिस्टेंस मिला, ठीक है, यहाँ से हमने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी, आपको देखने को मिली ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी, यहाँ रजिस्टेंस लिया ट्रेंड लाइन में, अब एग्जैक्ट फिर नीचे गिर गए, ठीक है। ये फिर नीचे ट्रेंड लाइन सपोर्ट लिया, उसके बाद इसने ये थर्ड टाइम इस ट्रेंड लाइन को उसने ब्रेक कर दिया। ये मैंने तीन घंटे का चार्ट खोला हुआ है, इसने डेली में भी इसको ब्रेक कर चुका है, राइट। तो अब इसमें आप अगर चाहो तो ट्रेड कैसे ले सकते हो भाई। देखो मैं आपको ट्रेडिंग की सलाह बिल्कुल नहीं दे रहा हूँ, मैं आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि भाई आप उसको बाय करके चलो, आपकी मर्जी, अगर आपको करना तो करो, नहीं ठीक है। अगर आपको अपना रिस्क पता है तो भाई यू कैन ट्रेड, अगर आपको अपना रिस्क नहीं पता ना तो प्लीज़ आप सिर्फ ऑब्जर्व करो, पीछे की साइकोलॉजी को देखो कि मैं स्टॉक क्यों दे रहा हूँ आपको, वो जानने की कोशिश करो, ठीक है। आपको धीरे धीरे करके समझ आएगा मैं स्टॉक सिलेक्शन कैसे करता हूँ, बहुत जल्द मैं उसका वीडियो भी बना दूंगा, ठीक है। तो इसने एक अच्छा ब्रेकआउट यहाँ दे चुका है, तो तेईस रुपये पचास पैसे के आसपास एक अच्छा बाय बनता है। लेकिन मुझे जो लाइन ड्रॉ कर रखी है देख सकते हैं बाईस रुपये उनतीस पैसे के आसपास, बाईस रुपये तीस पैसे अगर आपको मिलता है, मुझे लगता है नीचे आ सकता है, क्योंकि जिस हिसाब से इसने आज मूव दी है ये थोड़ा करेक्ट हो सकता है। अगर थोड़ा करेक्ट होगा तो ये बाईस रुपये तीस पैसे अगर आता है तो वहाँ भी एक अच्छा ये मौका मिल सकता है बाय करने का। तो मैं अगर बाय करूँगा तो तेईस रुपये के आसपास बाय करूँगा, तेईस रुपये पचास पैसे के आसपास, और दोबारा बाय करूँगा बाईस रुपये बीस पैसे के आसपास। मेरा स्टॉप लॉस में दो निकल के आते हैं, मेरा फर्स्ट स्टॉप लॉस रहेगा इसमें इक्कीस रुपये का, ठीक है। अगर इक्कीस रुपये के नीचे क्लोज कर देता तो मैं अपनी पोजीशन एग्जिट कर लूँगा, ठीक है। और जो मेरा बड़ा स्टॉप लॉस है लॉन्ग टर्म के लिए, मतलब वो लॉन्ग टर्म मतलब तीन महीने के लिए, वो निकल के आता है ये लो। अगर ये लो ब्रेक हो जाता है तो फिर मैं अपना लॉन्ग टर्म स्टॉप लॉस हटा दूंगा। तो देख लो भाई, अगर आप तेईस रुपये बाय कर रहे हो, तेईस रुपये पचास पैसे के आसपास इक्कीस रुपये का स्टॉप लॉस लगा रहे हो, ठीक है, आप उसमें माइनस कर लो, टारगेट आपको समझ आएगा आपका टारगेट क्या रहेगा। तो मेरे जो इसमें टारगेट निकल के आते हैं वो निकल के आते हैं भाई सत्ताईस रुपये, उनतीस रुपये और तैंतीस रुपये। तो ये मेरे टारगेट है। प्लीज़ नीचे कमेंट करके ऐसे क्वेश्चन मत पूछना, सर ये आपका स्टॉक नीचे गिर रहा है, ये नीचे गिर रहा है। यार आप अपनी भी रिसर्च ऐड करो यार, अगर आपको अपना रिस्क नहीं पता तो यार मैं आपको साफ बोलता हूँ वीडियोस में, आप उतना पैसा लगाओ जितना रिस्क ले सकते हो। आप आउट ऑफ रिस्क क्यों लेते हो यार? अगर मैंने आपको पेनी स्टॉक आपको सजेस्ट किया है जैसे बीस पैसे का, अगर वो नीचे गिर रहा है तो मैंने आपको ये भी क्लियर कहा है भाई ये पेनी स्टॉक जो मैं आपको दे रहा हूँ वो जीरो भी हो सकते हैं। आप तो ऊपर का मेरा जो मुझे दो सौ परसेंट की रिटर्न दिख रही है स्टॉक में, आप वो देख के चले जाते हो। आप थोड़ा वीडियो को पूरा देख तो लिया करो, अंदर मैंने क्या क्या बताया है। अगर आप अंदर नहीं देखोगे तो फिर इसमें आपका नुकसान हो सकता है भाई। ऊपर की खबरें देख के मत चले जाया करो, अंदर का कंटेंट भी देख के जाया करो। अगर वो नहीं देखोगे तो अंत में आपको लॉस भी हो सकता है। इसलिए कहता हूँ वीडियो को पूरा सुन के जाया करो कि मैंने कुछ स्टॉप लॉस और टारगेट बताए होते हैं, नीचे कमेंट करके मत पूछा करो कि सर इसका स्टॉप लॉस क्या है, टारगेट क्या है।